ये पेशिंट पचास साल उमर में हमारे पास आये थे इन्हें शुगर और बीपी की समस्या काफी दिनों से थी और कोई भी ट्रीटमेंट करने के बाद इनका लिंग तनाव में नहीं आ रहा था चै वो दवाईया हों इंट्रा कैवर नोजल इंजेक्शन हो तो इसलिए हम इन्हें पिनाईल इंप्लांट के लिए सेलेक्ट किया और इसी जगह पर हम अपना इंसीजन रखेंगे जिससे हम इंप्लांट डालेंगे जैसे आप देख सकते हैं ये दो सिलेंडर्स हैं इनके बीच में हमारे पिशाप का रस्ता निकलता है यही से ही हमने पिशाप की नलकी डाली हुई है और इसमें हम यहाँ चीरा लगाएंगे और सिलेंडर्स को डालेंगे इंप्लांट को डालेंगे सिलेंडर्स को इंप्लांट के लिए तियार करने के लिए हमें उसके अंदर जगह बनानी पड़ती है तो जगय बनाने के लिए हम सबसे पहले उसमें दो टाके लेते हैं और उसके बाद इन दोनों टाकों के बीच से हम एक कट लगाते हैं कट लग जाने के बाद वहाँ से दोनों तरफ हमें स्पेस बनानी पड़ती है क्योंकि हमें उसी जगय पर implant डालना रहता है शुरू में हम scissor से थोड़ी सी जगय बनाएंगे और scissor के बाद हम एक-एक करके ये dilators को इस्तिमाल करेंगे जिससे की जगय बन पाए और बड़े से बड़ा और लंबा implant हम link में डाल पाएं तो ये process दोनों तरफ के cylinders मतलब corpora cavernosa में किया जाता है जिससे की हम दो cylinders डाल पाएं और link को अच्छी लंबाई और चोड़ाई मिल पाए तो जैसा की आप देख सकते हैं हम बड़े से बड़ा dilator डाल रहे हैं जिससे ज़ादा जगय बने और हमारा implant अराम से आ सके चुपा सके ऐसी इसके अंदर भी यह वाला इतना हिस्सा hard रहता है यह वाला हिस्सा soft रहता है जिससे की मुड सकता है हमारा implant और यह वाला हिस्सा फिर hard रहता है तो इसको भी हम डालने वाले हैं यह है हमारा shows implant इसमें हम जो जगय हमने पहले बनाई थी उसमें इन silicone roads को fit कर रहे हैं दोनों तरफ अब हम जो एक घाव था इसको layer by layer बंद कर देते हैं और जैसा कि आप देख सकते हैं पूरा operation होने के बाद एक अच्छी लंबाई और चोड़ाई पैनिस को मिल गई है